मध्य प्रदेश शासन और टाटा ट्रस्ट ने प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने के लिए हेल्थ सिस्टम स्ट्रेंथनिंग कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इसके अंतर्गत राज्य के तेईस जिलों में 500 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स और 23 urban primary health centres model स्वास्थ्य केंद्रों के रूप में विकसित किए जा रहे हैं। प्रथम चरण में 208 एचडब्ल्यूसी और 15 यूपीएचसी में शुद्धिकरण का कार्य लक्ष्य की ओर अग्रसर है। इसी पर देखिए हमारी यह रिपोर्ट। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी के अनुसार मध्य प्रदेश सरकार उत्कृष्ट प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं को जनसामान्य तक पहुंचाने के लिए प्रतिबद्ध है। इस वर्ष लगभग 10,000 उप स्वास्थ्य केंद्रों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में उन्नयन और क्रियान्वयन करने का हमारा लक्ष्य है। टाटा ट्रस्ट की सहयोगी संस्था collectives for integrated livelihood initiative द्वारा राज्य के 23 जिलों में 500 हेल्थ एंड वेलनेस एवं 23 शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को आदर्श केंद्रों के रूप में विकसित करने हेतु प्रयास किए जा रहे हैं, जिसका बड़ा फायदा प्रदेश की जनता को मिलेगा।
नहीं, देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरे भारतवर्ष में आप देख रहे हैं कि स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाया जा रहा है। आयुष्मान भारत के अंतर्गत भी आप देख रहे हो कि आयुष्मान कार्ड भी हम लोग पाँच लाख तक के इलाज के लिए सभी जगह पर बना रहा है। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर सभी उप स्वास्थ्य केंद्रों को हम लोग कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में लगभग दस हजार उप स्वास्थ्य केंद्र हैं, उनको हमने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर उनको बनाया है। वहाँ दवाइयों की सुविधा भी बढ़ाई है, सी एच ओ हम लोगों ने वहाँ पर पोस्ट किए हैं और वहाँ पर जांचों की सुविधा भी बढ़ाई है। और उप स्वास्थ्य केंद्र अभी मैं आज jhabua जिले के उप स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, जिला अस्पताल से अभी बात करके ही मैं आ रहा हूँ। वहाँ बात मैंने सी एच ओ से वहाँ बात की, उन्होंने बताया कि लगभग बीस पेशेंट डेली उप स्वास्थ्य केंद्र में आ रहे हैं और वहाँ पर आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन वहाँ पर लग रहे हैं, दवाइयाँ उपलब्ध हैं, जांचें वहाँ पर हैं और अगर और जांचों की आवश्यकता होती है तो वहाँ से सैंपल लेके जो हमारा जहाँ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, जो हब एंड स्पोक के अंतर्गत वहाँ से भी हम लोग जांच कराते हैं। और आज जो टाटा की एक संस्था है जो इसमें हमारे मध्य प्रदेश के तेईस जिलों में पाँच सौ उप स्वास्थ्य केंद्र को और उसको स्ट्रेंथन करने के लिए वो सहयोग करेंगी। उसके साथ में आज यह कार्यक्रम का आयोजन किया।
आपको बता दें कि इस कवायद के जरिए सरकारी मेडिकल कॉलेज के सहयोग से नॉलेज मैनेजमेंट नेटवर्क स्थापित किया गया है। इसके अंतर्गत विशेषज्ञों के द्वारा स्वास्थ्य कर्मियों की कैपेसिटी बिल्डअप की जा रही है। Bureau report, MP news, Bhopal.